पहले तुम मैं यह बताना चाहूँगा कि भाजपा के वादे और कॉंग्रेस पाटी के वादे में बहुत फर्क है। भाजपा के वादे कुद बून गए 5 साल तक पूर्या नहीं कर पाए। लेकिन मैं आपको आश्वस्त कराना चाहता हूं, यहां की जनता को आश्वस्त कराना चाहता हूं, कि हिमाचल प्रदेश की इस नव गठित कॉंग्रेस पाटी की सरकार का यह धेय है, कि हिमाचल यह अपना शिमला में 24 by 7 interrupted supply यहां पर दी जाएगी, पानी की अबादित supply जो है, वो 24 घंटे और 7 दिन हम लोग सुनिश्चित करेंगे, उसके लिए हमने काम शुरू कर दिया है, मुझे शेरी विकास का भी जिमा दिया गया है, तो शेरी विकास के अंदर ही जो 2025 तक हम लोग यह इंशोर करें कि सारे की सारी जो water supply schemes हैं, वो आपकी अच्छे से सुचारू रूप से चलते हुए, 24 घंटे पानी हर एक के नल में आए ऐसी हमारा धे है और हम इसको पूरा करके दिखाएंगे, जी नगर निगम शिमला के चुनाव हैं, और लोर बजार के इ त्याशी कॉंग्रेस पार्टी के वमंग शर्मा बंगा जी यहां से खड़े हो रहे हैं, और इससे पहले यहां पर हमारे पार्शद रहे इंदर जी, उनकी धर्म पतनी हैं, और मुद्धे आपने पूछे कि क्या है, मुद्धे केवल विकास के हैं, और पिछले पांच वर् जहां पर ड्वेलप्मेंट बहुत जादा हो सकती थी, वहां पर नहीं कराई गई, और खास करके जो हमारे पार्शद, जो कॉंग्रेस पार्टी के पार्शद जीत कर आये थे, उनको काम भी नहीं करने दिया, अब मौका है, यहां से मैं तो धन्यवादी हूँ, शिमला शेह जहरी की जनता का, जिनने विधान सभा में एक बहुत अच्छा अपना विधायक चुनकर भेजा है कॉंग्रेस पार्टी का, यहां से हमारी यही उमीद है कि उमंग शर्मा बंगा जी यहां से जीतेंगी, पार्शद लोर बजार को जो है वो कॉंग्रेस पार्टी का मिलेग मेर, डेप्टी मेर कॉंग्रेस पार्टी के होगे, विधायक कॉंग्रेस पार्टी का होगा और सरकार भी कॉंग्रेस पार्टी की है, तो इसमें कोई दो राय नहीं रह जाएगी कि इस इलाके का भरपूर विकास अगले पांच वर्शों में होगा, विकास ही मुद्दा है और जिस तरह से पैसे की बरबादी हुई है, जिस तरह से पिछले पांच वर्षों में जनित के कारियों पे रोक लगी है, उसके खिलाफ आज हम मेदान में उतरे हैं, और जो पिछले पांच महीनों में हिमाचल प्रदेश की जो कॉंग्रेस पार्टी की सरकार है, उन्होंने जो काम किया है, उसको लेकर हम लोगों के ऊपर के पास जा रहे हैं और उनसे हम बहुत भाल रहे हैं। अन्मोल रिष्टों के लिए।